हेलो, कैसे हैं आप? ये IAS Corridor का जो 2024 का मैपिंग सीरीज़ है उसका पहला वीडियो है राजस्थान के बारे में। अगर आपने ये मैपिंग सीरीज़ अभी तक ज्वाइन नहीं की है तो आपको बताऊँ कि ये बस 199 में अवेलेबल है। इसमें हम सारे स्टेट कवर करेंगे, यूनियन टेरिटरीज कवर करेंगे और इनफैक्ट जो कॉन्टिनेंट वाइज है सारे कॉन्टिनेंट भी कवर करेंगे, including the current affair, places in news and everything. In fact history, art and culture, geography, economy का part, a lot of things will be covered here. Okay, शुरू करूँ इसके पहले एक दो क्वेश्चन आपके आए हैं और कई लोगों के दिमाग में ये चीज़ें होंगी तो मैं उसको एड्रेस कर देता हूँ। पहला क्वेश्चन ये आया है किसी का कि जब इतनी डिटेलिंग है तो इसको मेमोराइज कैसे करेंगे, इरेलीवेंट चीज़ें हो जाएंगी। तो पहले तो ये समझिए कि इसका कंटेंट बोरो कहाँ से हुआ है। कंटेंट आपके स्टैंडर्ड बुक से बोरो हुआ है, चाहे वो हिस्ट्री के लिए, मेडिवल एंशिएंट के लिए हमने पूनम दलाल दहिया देखा हो, या फिर हमने एन सी ई आर टी देखी हो, फाइन आर्ट देखा हो, नितिन सिंघानिया देखा हो आर्ट एंड कल्चर के लिए। उसी तरह एनवायरनमेंट के लिए हमने Shankar P M F I S use किया हो, तो आपको ऑलरेडी पढ़ना है। नाउ देन डुप्लीकेशन क्यों? डुप्लीकेशन इसलिए क्योंकि आपका रिवीजन है। अगर आप फ्रेशर हैं, अपने स्टैंडर्ड बुक्स अभी तक नहीं पढ़ी हैं, मेडिवल हिस्ट्री नहीं पढ़ी है, एंशिएंट हिस्ट्री नहीं पढ़ी है, एनवायरनमेंट नहीं पढ़ा है, तो फिर आप यहाँ पढ़ लीजिए। अगर आपने ऑलरेडी पढ़ लिया है तो रिवीजन कर लीजिए, क्योंकि लेक्चर्स तो बहुत ज़्यादा हैवी होते नहीं। ओके, तो हर तरह से आपके लिए यूज़फुल है। और दूसरी बात कि आप जब प्रिपरेशन करते हैं तो सब कुछ दिल्ली की साइड से देखते हैं, सेंट्रल इंडिया देखते हैं, उसके बाकी चीज़ों को देखते हैं। अब ये आपको प्रोविंशियल एक व्यू मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं आपकी मेमोरी में बेटर सेट होगा। इसके अलावा कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो आपको इरेलीवेंट लगे, वो स्टोरी का पार्ट है। इफ़ आई मिस दैट, आपको बस डंप हो जाएगा फैक्ट एंड डेटा। इसलिए मुझे इतना टाइम लगता है क्योंकि स्टोरी बनानी है, रेलिवेंट चीज़ें करनी है, राइट। तो इस पर पूरा ट्रस्ट रखें प्रोसेस में। ये क्वेश्चन तब उठता है जब आपने ये मैपिंग का कोर्स पहले नहीं देखा हो, या फिर इसको ठीक से ठीक से एक्सप्लोर नहीं किया हो, या फिर आप बिल्कुल फ्रेशर हैं, आपको चीज़ें समझ में नहीं आ रही, ये आपका फाउंडेशन है। ओके, इसके ऊपर मेमोरी में बिल्ड हो जाएंगी बहुत सारी चीज़ें। खैर चलिए, तो ये एक बताना था। दूसरा कि इसमें places and news and current affair भी इंक्लूडेड है, ये मैंने लिखा है। जैसे राजस्थान में भी किस तरह का करंट अफेयर होगा, आपको क्या लगता है मैं आपको राजस्थान के करंट अफेयर स्टेट वाले पढ़ाऊंगा? नहीं, जो विजन की मंथली मैगजीन में जनवरी 2023 ऑनवर्ड्स आया है, that is relevant for you for UPSC 2024 prelims. वो आप already monthly magazine P T three sixty five में पढ़ेंगे। जैसे सहरिया ट्राइब है, उसके लिए पीएम मोदी ने एक उनको कोई ओनरशिप का चीज़ दिया, उसका एक टर्म है, this should be included in your lecture, right. अब यहाँ पे ये है कि मैं सोच रहा हूँ कि करंट अफेयर वाला पोर्शन मैं अलग से पीडीएफ बना के दे दूँ और ये स्टैटिक वाला जो पूरा है अलग से दे दूँ। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं, क्या क्या हम पढ़ेंगे राजस्थान के बारे में।
यूनिकनेस क्या है, क्या स्पेशल है, वो चीज़ें नीचे भी पढ़ेंगे, लेकिन यूनिकनेस में फिर से रिवाइज होगा, राइट। हिस्ट्री क्या है, अगेन हिस्ट्री आपकी जो स्टैंडर्ड यूपीएससी वाली पढ़नी है वही पढ़नी है। देन पॉलिटी में छोटा सा लाइक फिफ्थ शेड्यूल एरिया है, लोकसभा की कितनी सीट है, लेजिस्लेटिव असेंबली में कितने मेंबर हैं, फिजियोग्राफी ज्योग्राफी इंपॉर्टेंट होता है, बट उसमें जो हमें याद रखना है मैं आपको बताऊंगा क्या इंपॉर्टेंट है, ब्लैक सॉइल है कि नहीं है यहाँ पे, ये जानना है। इकॉनमी एग्रीकल्चर, इसमें रिवर वगैरह भी कवर होगा सारा कुछ, माउंटेन वगैरह भी। Economy agriculture, environment species again very very important. I S F R forest मैंने यहाँ पे लिखा है लेकिन इसमें नहीं आएगा क्योंकि रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन कुछ खास थी नहीं राजस्थान के बारे में। डेमोग्राफी में हम लोग देखेंगे कि क्या यहाँ पे कोई पीवीटीजी है, क्वेश्चन आ चुका है यूपीएससी में पीवीटीजी का, you have to know that, right. Art and culture very important, Nitin Singhania में जहाँ जहाँ राजस्थान से रिलेटेड आर्ट एंड कल्चर है, चाहे फोक डांस हो, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट हो, राइट, फोर्ट हो, या फिर मान लीजिए कि आर्किटेक्चर हो, पेंटिंग हो, ये डांस हो, म्यूजिक हो, ये सारा आप स्किप कर सकते हैं क्योंकि वो सारा यहाँ पे लाया हुआ है, राइट। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए कैसे टाइम लगता है। राजस्थान में कितने डिस्ट्रिक्ट हैं? अगस्त 2023 के पहले राजस्थान में 33 डिस्ट्रिक्ट थे। All of a sudden Ashok Gehlot ऐलान करते हैं कि आज से 50 डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे। अब इसको कंफर्म करना पड़ता है कि बट ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट था, ये कैबिनेट से अप्रूवल हो चुकी है, टाइम लगता है क्योंकि अलग अलग सोर्सेज में आपको अलग अलग मिल जाएंगे, पुराना भी तो कंटेंट है गूगल पे। देन फिर उन्होंने अक्टूबर में जाके अनाउंस कर दिया कि तीन और बन जाएंगे, फिर उसको चेक करना पड़ता है वो हुआ था कि नहीं हुआ था। तो मिला जुला के ये कंडीशन है कि 53 नहीं है, 50 डिस्ट्रिक्ट है। क्या आपको याद रखना है डिस्ट्रिक्ट? नहीं, बिल्कुल नहीं। पहले वाले जो 33 थे मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगा, क्योंकि जब हम लोग हिस्ट्री पढ़ेंगे, ज्योग्राफी पढ़ेंगे, यहाँ का नेशनल पार्क पढ़ेंगे, तो वो डिस्ट्रिक्ट हमारे दिमाग में होना चाहिए। यूपीएससी ने पूछा था ना, डेजर्ट नेशनल पार्क क्या दो डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है? एक आइडिया फेयर होना चाहिए, तभी चीज़ें बिल्ड होंगी आपकी। सबसे पहले तो हम लोग इसका बॉर्डर देखते हैं। By the way, Rajasthan is the largest state of India area wise, largest है, you have to know that, right. Border की बात करें तो देखिए इंटरनेशनल बॉर्डर किसके साथ है? पाकिस्तान के साथ है, बीएसएफ यहाँ पे रहती है। इनफैक्ट ये जो पूरा है ना, ये थार डेजर्ट इंडिया का, ये इंडिया का सबसे बड़ा डेजर्ट है, वर्ल्ड का भी सिक्स लार्जेस्ट होगा। अब यहाँ पे बात करें तो पाकिस्तान जो सामने है वहां में भी डेजर्ट है, लेकिन पाकिस्तान के डेजर्ट को हम लोग चोलिस्तान कहते हैं। मेरा रंग दे बसंती चोला, छोला, छोला, छोले कुलचे, खैर चोलिस्तान। हमारे यहाँ क्या Thar largest desert of India. ये सारे एरिया जो आप जैसलमेर, बीकानेर देख रहे हैं, बाड़मेर देख रहे हैं, ये सारे एरिया जो है थार डेजर्ट में आते हैं, इनफैक्ट जोधपुर का एरिया, ओके। तो ये हो गया पाकिस्तान के साथ बॉर्डर। ऊपर ये पंजाब के साथ बॉर्डर शेयर करता है, यहाँ पे घग्गर रिवर आती है। ये पूरी जो जमीन है यहाँ पे एलुवियल सॉइल बन जाती है, इसलिए ये हनुमानगढ़ का एरिया, गंगानगर का एरिया। यहाँ पे देखिए हरियाणा के साथ बॉर्डर शेयर्ड है। इनफैक्ट हरियाणा का जो लोअर पोर्शन है ये अलवर, भरतपुर, इनके साथ मिलके मेवात रीजन बनाता है। हरियाणा में आप काफ़ी सुनते होंगे आजकल लोग फोन कॉल पे स्कैम वगैरह कर रहे हैं, पहले ये जामताड़ा में होता था झारखंड में, आजकल यहाँ से हो रहा है। मेवाती मुस्लिम आपने सुना होगा कई बार यहाँ पे रहते हैं। तो ये अलवर, भरतपुर और हरियाणा का ऑर्डर यहाँ पे जो एरिया है ये मेवात एरिया है, तो राजस्थान में भी मेवात एरिया आता है, ओके। अब चलिए कुछ ऐसे ही नीचे चले आइए। नीचे आप देख रहे हैं ये वाला एरिया, कोटा गए होंगे आप शायद, कोटा बारह बूंदी, ये हड़ौती एरिया है। नीचे देखिए उदयपुर, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, ये पूरा मेवाड़ एरिया है, नॉट मारवाड़, मेवाड़। ये एरिया जो है this is Marwar, this is Mewar. ये क्या है ये एरिया? ये एरिया नीचे का जो ट्राइबल एरिया है ये वागड़ एरिया कहलाता है, ये हड़ौती एरिया है। फिर ऊपर आप चले जाइए झुंझुनू, सीकर वगैरह देख रहे हैं, ये शेखावती एरिया है। तो इस तरह राजस्थान के डिफरेंट रीजन्स हैं। बाकी एक बार डिस्ट्रिक्ट देखिए, जैसलमेर, बीकानेर, गंगानगर ऊपर टॉप पे पंजाब के साथ बॉर्डर शेयर करता है। मेरे एक दोस्त हैं, मतलब स्टूडेंट है सीसीपी के, वो इन्वाइट भी कर रहे हैं, वो गंगानगर में रहते हैं, उनकी शादी है। ये मेरे सारे स्टूडेंट शादी किए जा रहे हैं, मेरी एज में तो इनकी दो शादी हो जाएगी, मतलब एक इंसान डबल कर दूं मैं, मैं सत्रह सत्रह साल में शादी कर रहे हैं ये लोग। हनुमानगढ़, चलिए ये हनुमानगढ़ क्यों आएगा, क्योंकि अभी इंड-, आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन मेंशन करूंगा ना, एक बार जानना जरूरी है। हनुमानगढ़, गंगानगर, चूरू, झुंझुनू, हम्म, ये सारे में से नए नए डिस्ट्रिक्ट बने हैं, पचास हो गए, बट आप पुराना वाला देखिए। अलवर, जयपुर, सीकर, ओ सीकर, ओ याद आ गया मुझे कुछ, नागौर, जोधपुर, अजमेर, अजमेर शरीफ सबको जानते हैं, पाली, जालौर, बाड़मेर, राजसमंद, सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, दुर्गा, डूंगरपुर। ये जो एरिया है ना ट्राइबल एरिया है, ये कंप्लीट ट्राइबल एरिया में आता है फिफ्थ शेड्यूल में, complete district, Dungarpur, Pratapgarh, Banswara. Okay, Chittorgarh यहीं पे है, चित्तौड़गढ़ का फोर्ट आपने सुना होगा। ये पूरा एरिया क्या है, मेवाड़ है। ओके, सिसोदिया राजपूत, गुहिला राजपूत। ओके, बूंदी, कोटा, बारा, झालावाड़, ये एरिया जो हड़ौती एरिया में आता है। ओके, चंबल यहाँ पे फ्लो करती है। टोंक, सवाई माधोपुर, करौली, करौली में इंडिया का लेटेस्ट टाइगर रिजर्व भी आया है, मैं आपको पढ़ाऊंगा आगे। धौलपुर, यही धौलपुर में जाटों का शासन था, उन्होंने आपको दिल्ली में आपने सुना होगा धौलपुर हाउस, यूपीएससी हेडक्वार्टर। ऐसा नहीं कि धौलपुर यहाँ पे चला गया, बट शासनकाल में था तो इसलिए धौलपुर हाउस यहाँ पे हाउस। भरतपुर, केवलादेव घना नेशनल पार्क आपने सुना होगा, ये सारे, करौली, दौसा, ठीक, एक आइडिया लग गया। चलिए पॉलिटिकल में ज़्यादा नहीं पढ़ना है, इतना समझिए कि लोकसभा की सीट यहाँ पे टोटल 25 है, और अगर लेजिस्लेटिव असेंबली के स्ट्रेंथ की बात करें तो एग्जैक्टली 200 है। क्या राजस्थान फिफ्थ शेड्यूल में आता है? ढेर सारे स्टेट आते हैं, राजस्थान के एरिया भी आते हैं। फिफ्थ शेड्यूल में फुल्ली ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो ये जो बसवाड़ा देख रहे थे आप, जो आप डूंगरपुर देख रहे थे और जो प्रतापगढ़ देख रहे थे, ये फुल्ली ट्राइबल हैं। इसके अलावा वहीं पे पास में उदयपुर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़ और ये सिरोही, ये थोड़े थोड़े ट्राइबल एरिया हैं। इनफैक्ट पाली भी, पाली कहाँ पे है? यहाँ पे। डन। तो लोअर पोर्शन में जो गुजरात के साथ बॉर्डर शेयर्ड है वहाँ पे ट्राइबल एरिया। ओके, चलिए कुछ स्पेशल फैक्ट, ये तो आपको जानना ही है कि लार्जेस्ट एरिया स्टेट का राजस्थान का है। अब ये मैंने मेंशन किया, इसको आपको याद नहीं रखना, बस मैं स्टोरी के फॉर्मेट में देना चाहता था कि ग्रेट वॉल ऑफ चाइना सबसे लॉन्गेस्ट कंटिन्यूस फोर्टिफिकेशन वॉल है। उसके बाद कुंभलगढ़ फोर्ट जो है ना, वही है सेकंड लार्जेस्ट कंटिन्यूएशन में fortification wall. Okay, Kalibangan black bangles, क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन थी यहाँ पे राजस्थान में, और कालीबंगा में ब्लैक बैंगल्स मिले थे, तो इसलिए इसका कालीबंगा नाम पड़ गया। ये घग्गर रिवर पे सिचुएटेड है। इसकी खासियत ये है कि हम अगर सर्टिफाइड प्रूवन अगर कोई प्लॉट फील्ड जुताई की हुई खेत की बात करें, सबसे पुरानी यहीं पे मिली थी। अच्छा, Thar desert, great Indian desert भी कहते हैं, लार्जेस्ट डेजर्ट है भारत का।
अब कई लोगों को यहाँ पे यूपीएससी पूछ देखा तो कंफ्यूजन हो जाएगा कि थार डेजर्ट बस राजस्थान में, ऐसा नहीं है। पंजाब, गुजरात, हरियाणा सब में है थार डेजर्ट, इनफैक्ट पाकिस्तान में भी चोलिस्तान के नाम से जाना जाता है, लेकिन राजस्थान में इसका 60% शेयर है। देन अरावली माउंटेन, आपको पता है अगर राजस्थान का मैप ड्रॉ करें तो बीचों बीच दिल्ली तक जाती है, हरियाणा तक जाती हैं। या अरावली माउंटेन का क्या खासियत है? ये ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन है इंडिया का, और यहाँ पे राजस्थान का only and only hill station Mount Abu है। उसका जो आपका हाईएस्ट पीक है that is Guru Shikhar, Dilwara Jain temple यहीं पे है, वो सब आर्ट एंड कल्चर में देखने वाले हैं। कैमल फेयर लगता है राजस्थान का, तो कोई अरबियन कंट्री नहीं, राजस्थान का जो पुष्कर कैमल फेयर है वर्ल्ड का लार्जेस्ट कैमल फेयर है। यहाँ पे लोग जो है अपने कैमल वगैरह को बेचते हैं, बहुत तरह के डांस होते हैं, म्यूजिक होता है, सब कुछ होता है। ये इंपॉर्टेंट नहीं, इसको छोड़ दीजिए। जयगढ़ फोर्ट में जो है जयवाना नाम का कैनन है <laughs> लार्जेस्ट। ओके, पुष्कर की बात करें तो ये लॉर्ड ब्रह्मा को डेडिकेटेड ओनली टेम्पल है नाउ वर्ल्ड में। अब यहाँ पे कंफ्यूजन आ जाएगा, लोग कहेंगे नहीं और भी हैं, एग्जैक्टली और भी हैं। यूपी से अगर पूछ दे तो Pushkar is only, Pushkar is only place having Lord Brahma temple in the world, that statement will be wrong. पाँच छः और भी हैं, बट क्या होता है ना कि कुछ सर्टिफाइड होते हैं, कुछ वैदिक होते हैं, ऐसे जोड़ तोड़ के आपको ऐसा लिखा हुआ मिलेगा, तो do not take it on the face value. Okay, but Pushkar में लॉर्ड ब्रह्मा का टेम्पल है, ये आपको जानना है। इनफैक्ट बीकानेर में नेशनल रिसर्च सेंटर है कैमल पे, ये एशिया का सबसे बड़ा रिसर्च सेंटर है कैमल पे। एक और बात, राजस्थान सबसे बड़ा स्टेट तो है, लेकिन राजस्थान का कोई डिस्ट्रिक्ट सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट नहीं है इंडिया का, बट ये थर्ड नंबर पे है। कच्छ हुआ, लेह हुआ, उसके बाद थर्ड नंबर पे जैसलमेर है। ओके, कच्छ गुजरात में पड़ेगा, सबसे बड़ा हो गया district, then Leh, then Jaisalmer जो है राजस्थान का वो थर्ड लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट है। कच्छ और लेह में चलता रहता कौन बड़ा है, आपको ये जानना है कि जैसलमेर जो है थर्ड लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट है। आइए नीचे और कुछ जंतर मंतर टाइम के कैलकुलेशन के लिए सन के मूवमेंट के हिसाब से ये, अ, जयपुर के राजाओं ने बनाया था ये सब। तो जो जयपुर का जंतर मंतर में जो जंतर है वो उसको कहते हैं सुप्रीम इंस्ट्रूमेंट है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्टोन सनडायल है, not so important, but this is UNESCO world heritage site. Okay, that's why things are related. अच्छा, इंडिया ने न्यूक्लियर का अपना टेस्टिंग किया था इंदिरा गांधी के टाइम पे 1974 में, वाजपेयी ने 1998 में। ये कहाँ पे है? ये पोखरन में हुए। अब पोखरन क्या डिस्ट्रिक्ट है? नहीं, तो कहाँ पे है पोखरन? जैसलमेर में। थोड़ी देर पहले ऊपर देखा था ना, जैसलमेर बॉर्डर पे चले आइए, भूल गए होंगे, ये रहा जैसलमेर, यहाँ पे एकदम डेजर्ट के एरिया में, ताकि कम जो है कुछ दिक्कत ना हो। Now Sambhar lake, Sambhar lake salty lake है, ये लार्जेस्ट इनलैंड सॉल्ट लेक है इंडिया में। Then what about Chilka lake? Chilka lake, lake is not completely inland. Chilka lake का पानी भी ब्रैकिश वाटर है, बट वो लगून है। सांभर लेक पूरा जो है इंडोराइनिक लेक है, अंदर ही अंदर पानी चला जाता है, मिनरल आ जाते हैं, सॉल्टी हो जाता है। इनफैक्ट सांभर लेक से होकर गुजरती है लूनी रिवर, जो राजस्थान की सबसे बड़ी रिवर, सबसे इंपॉर्टेंट रिवर कहिए, सबसे लंबा कोर्स उसी का है। चंबल तो थोड़ा बह के चली जाती है बॉर्डर पे। पुष्कर वैली से निकलती है, फ्लो करती है थार डेजर्ट में, पूरा डेजर्ट के एरिया में, डेजर्ट में सबसे बड़ी रिवर है वो थार डेजर्ट में। और फाइनल डेस्टिनेशन उसका कहाँ पे है? जो मार्शी एरिया है ना, रन ऑफ कच्छ गुजरात में, वहाँ जाके वो सॉल्ट पैन में मार्शी एरिया में जाके विलुप्त हो जाती है, खत्म हो जाती है। This is only saline river of India, Luni river. बाकी मैप पूरा मैंने हाथ से ड्रॉ किया है लूनी का, देखूँगा।
दिखाऊंगा। Now see these are state symbols. तो क्या हमें स्टेट सिंबल याद करने सारे के? नो, बट यहाँ पे जो एनिमल प्लांट है those become important ना। ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, इस पे यूपीएससी ने दो तीन बार क्वेश्चन पूछा है। ये आपको डेजर्ट नेशनल पार्क में मिल जाएगा राजस्थान में, डेजर्ट के एरिया में। इसको हम लोग राजस्थान में गोदावन कहते हैं, महाराष्ट्र में कुछ और नाम है, कहीं पे और कुछ नाम है, बट ऐसे इसका नाम जो है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है। Now you see state का फ्लावर है रोहिड़ा फ्लावर। जब आप नितिन सिंघानिया पढ़ेंगे तो रोहिड़ा वुड से क्या क्या बनाते हैं वहाँ पे मेंशन रहेगा। रोहिड़ा फ्लावर ऐसा दिखता है। खेजरी ट्री जो है स्टेट का ट्री है, प्रोसोपिस सिनेरेरिया। यही प्रोसोपिस जुलिफोरा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, इन्वेजिव स्पीसीज हो जाएगा। चिंकारा और कैमल दोनों जो है राजस्थान के स्टेट एनिमल हैं। घूमर डांस जो कि भील ट्राइब का है मेनली, वो उसका स्टेट डांस है। Okay, now come to the history of Rajasthan. This is all borrowed from old NCERT and all, ठीक है, कुछ भी नया नहीं है यहाँ पे। ओके, अर्ली ह्यूमन के एविडेंस यहाँ पे है बनास रिवर। अब बनास रिवर कहाँ पे है? राजस्थान जब आप चले जाएंगे तो ये रिवर जो फ्लो कर रही है, आगे मैप आएगा, ये बनास रिवर है, यहीं पे सबसे पुराने ह्यूमन के हैं प्रूफ मिले। बाकी आपने बूंदी देखा था, कहाँ पे? कोटा के बगल में हड़ौती में। भीलवाड़ा देखा था, ये बूंदी भीलवाड़ा में भी स्टोन एज के प्रूफ मिले हैं। Palaeolithic tool in fact Thar desert में डिडवाना में मिले हैं। ये सब याद नहीं रखना है, बस सुन लीजिए। ओके, मीजोलिथिक साइट बगौर में मिले हैं। बगौर कहाँ पे? भीलवाड़ा में। रिवर कोठारी वहां पे फ्लो करती है वहां पे। तो can you see Bhilwara, Bhilwara आपको मिल रहा है, बाकी थार डेजर्ट मिल रहा है, बूंदी मिल रहा है। चैल्कोलिथिक साइट है ना, चैल्कोलिथिक कल्चर की बात करें तो इंडिया में कई सारे हैं। Ganeshwar Jodhpura culture, Ahar culture, Kayatha Malwa culture, Malwa Madhya Pradesh में पड़ेगा। Then Jorwe culture, Jorwe culture Maharashtra के एरिया में। इसमें से जो आहर कल्चर है, जिसको आहर बनार बनास कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं, ये राजस्थान में है पूरा। Can you see the map of it? Ahar Banas complex, Banas river flow करती है, आहर एक प्लेस है। तो यहाँ पे आपको चैल्कोलिथिक साइट मिलेगी, चाहे वो आहर चले जाएं, बालाथल चले जाएं, गिलुंड चले जाएं, उजियाना चले जाएं, राइट। तो ये आपको तो ओल्ड एनसीईआरटी से डाला है मैंने। Pre Harappan chalcolithic culture Ganeshwar में मिलेगा, नीम का थाना डिस्ट्रिक्ट। नीम का थाना बिल्कुल राजस्थान के नॉर्थ में नया डिस्ट्रिक्ट बना है सीकर के पास में। तो नीम का थाना जो डिस्ट्रिक्ट है वहां पे गणेश्वर है जगह, वहां पे आपको चैल्कोलिथिक साइट मिलेगी, प्री हड़प्पन साइट। ओके, और वहीं पे पास में खेतड़ी माइन है, कॉपर वहां से निकलता था। कालीबंगा, अभी हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट देखा था एकदम टॉप पे गंगानगर के बगल में, वहां पे कालीबंगा वहीं पे सिचुएटेड है, घग्गर रिवर पे। ओके, वहां पे बुल टेराकोटा वगैरह मिले हैं। आहर जो भी आपने देखा, वहां पे ग्लास स्मेल्टिंग मेटलर्जी के प्रूफ मिले हैं, स्टोन के हाउसेज मिले हैं। गिलुंड की बात करें तो occasional use of burnt brick वहां पे मिला है। आहर गिलुंड अभी आपने देखा ना, आहर गिलुंड बालाथल, उसकी बात कर रहा हूँ। ओके, ये सारे बनास वैली में। Now come to Indus valley civilization की अगर बात करें तो हनुमानगढ़ जो ऊपर का डिस्ट्रिक्ट आपने देखा था गंगानगर के बगल में, पंजाब से बगल में, बिल्कुल नहीं भूल गए होंगे आप, एक सेकंड ऊपर आइए।
Can you see? Punjab से दो बॉर्डर शेयर कर रहे हैं यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट, गंगानगर और हनुमानगढ़। तो ये हनुमानगढ़ जो है ना, उसके बारे में अगर बात करें तो इंडस वैली सिविलाइजेशन करणपुरा और साथ ही साथ कालीबंगा, ये दोनों हनुमानगढ़ में ही हैं। ओके, आहर गिलुंड उदयपुर के पास पड़ते हैं, ये भी इंडस वैली सिविलाइजेशन भी थी वहाँ पे, वहाँ पे आपका चालकोलिथिक कल्चर भी था। बालाथल उदयपुर में पड़ता है, चालकोलिथिक कल्चर भी था, इंडस वैली सिविलाइजेशन भी था। अच्छा, हड़प्पा के ऐसे तो यहाँ पे लोकेशन कुछ हैं। इसके अलावा ओवरऑल हड़प्पन सिविलाइजेशन जो कॉपर का इंपोर्ट करती थी उस टाइम पे, तो अफगानिस्तान वगैरह से तो लेती ही थी, इंडिया में वो खेतरी माइन से लेती थी। ओके, खेतरी माइन से। खेतरी माइन कहाँ पे है? हम्म? अभी तो देखा था आपने, नीम का थाना, खेतरी माइंस। ओके, नया डिस्ट्रिक्ट जो बना है। स्क्रीन बीच में थोड़ी जूम आउट हो गई थी क्या? खैर कोई बात नहीं। Okay, Harappan imported copper from Khetri mine, Neem ka Thana वाला जो एरिया है। बाकी आप जूम करेंगे तो आपको कुछ यहाँ पे दिख जाएगा, है ना। कालीबंगा देख रहे हैं, घग्गर रिवर के आसपास। ओके ओके, नाउ कालीबंगा की थोड़ी सी अलग से बात कर लेते हैं। घग्गर रिवर पे सिचुएटेड, यहाँ पे प्लॉट फील्ड मिले सबसे पुराने वाले, फायर अल्टार्स मिले, कैमल का एरिया है तो बोन मिले कैमल के। यहाँ पे सिटाडेल में लोअर टाउन दोनों में मैसिव ब्रिक वॉल मिले हैं, हालांकि लोअर टाउन में ज़्यादा मिले हैं। लेकिन ये मोहनजोदाड़ो हड़प्पा जैसा डेवलप नहीं था, यहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम नहीं था खुद का, और डेकोरेटिव ब्रिक यूज होते थे बस फ्लोरिंग में होते थे, ऊपर नहीं यूज़ किए जाते थे वॉल वगैरह में। डन। आइए अब फास्ट फॉरवर्ड वैदिक सिविलाइजेशन। सबसे पहले आप जानते हैं वैदिक सिविलाइजेशन जब एंड हो रही थी, जब शुरू हो रहा था महाजनपद का काल, तो इंडिया में ढेर सारे महाजनपद थे। उसमें से एक महाजनपद मत्स्य महाजनपद जो था, जिसका कैपिटल विराटनगर था, वो जयपुर के आसपास सिचुएटेड था। आज उसको बैराट नाम से जानते हैं। तो मत्स्य महाजनपद जयपुर, अलवर, भरतपुर के एरिया में माना जाता है। पहले वो विराटनगर था, आज बैराट के नाम से जाना जाता है। इसको विराट नाम के किंग ने बनाया था। अच्छा, कुछ रिसर्चर्स का ये कहना है कि जो आर्यवर्त है या जो ब्रह्मवर्त है, पहले जो वेदों में मेंशन्ड है, वो कहाँ है? तो एक साइड में सरस्वती फ्लो कर रही है और एक साइड में दृष्टवती रिवर फ्लो कर रही है। दोनों के बीच में कहते हैं कि ब्रह्मवर्त या आर्यवर्त था। आज जो राजस्थान में साहिबी रिवर है, ये साहिबी रिवर कहाँ है? ऊपर से नॉर्थ से राजस्थान में आती है। आज जो राजस्थान में साहिबी रिवर है, कुछ लोग कहते हैं कि यही रिवर जो थी दृष्टवती रिवर थी और सरस्वती तो विलुप्त हो गई, गुम हो गई। इसी बीच में राजस्थान का झुंझुनू सीकर जो आपने टॉप पे देखा था, और रेवाड़ी महेंद्रगढ़ हरियाणा का, इन दोनों को मिक्स कर दीजिए, लोग कहते हैं कि यही ब्रह्मवर्त था। कुछ रिसर्चर्स का ऐसा कहना है। इनफैक्ट मनुस्मृति कहते हैं कि मनु और भृगु ने यहीं पे नैरेट किया था इसी एरिया में। यहाँ कहते हैं कि आश्रम था भृगु का और उनके सन का भी आश्रम था, उनका नाम च्यवन ऋषि था, इन्हीं के नाम पे च्यवनप्राश नाम पड़ा है, इन्हीं के लिए बनाया गया था, च्यवन ऋषि ने बन, च्यवन ऋषि के लिए बनाया गया था, तो च्यवनप्राश यहीं से आता है। ओके, मतलब शुरुआत यहीं से हुई थी। अच्छा, आज ये एरिया जो है मनु और भृगु के आश्रम वगैरह की बात करें तो ढोसी हिल्स के आसपास है। ढोसी हिल कंप्लीटली एक वैदिक पीरियड का साइट माना जाता है। अब ढोसी हिल ऐसा दिखता है, आप इसको नीचे राजस्थान, ऊपर हरियाणा और ये पूरे अरावली का रेंज हुआ, उसी में ढोसी हिल्स है। ये एक्सटिंक्ट वॉल्केनो है एक्चुअली। ओके, एक्टिव नहीं है। Now come fast forward to Mauryan empire. Mauryan empire कैसे आ गया? यही जो बैराट आपने देखा ना, वहां पे अशोक के रॉक इंस्क्रिप्शन भी है थर्ड सेंचुरी की और स्तूपा भी मिला है, तो यहाँ पे मौर्यन एम्पायर का कहीं ना कहीं इंपैक्ट था। देन फिर बैक्ट्रियन आए, शाकाज आए, गुप्त एम्पायर जो था मगध में, वहां तक इनका इंपैक्ट था फोर्थ से सिक्स सेंचुरी के बीच में। हून आए, हर्षवर्धन आए, एंड फाइनली एक राजपूत किंगडम आया गुर्जर प्रतिहार, जिन्होंने ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल किया था। Gurjar Pratihara, can you see, Kashmir से लेके नर्मदा और इधर चोलिस्तान या सिंध से लेके पूरा लोअर गंगेटिक प्लेन तक एक टाइम पे गुर्जर प्रतिहार थे। राष्ट्रकूट और पाल के साथ मिलके, पालज के साथ मिलके ये लोग ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल करते रहते थे, आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा। इन्होंने यहाँ पे बड़ा अच्छा शासनकाल चलाया एट्थ सेंचुरी से लेके इलेवेंथ सेंचुरी के बीच में। अरब इन्वेडर, चूंकि इस्लाम आ गया था तो सिंध के एरिया से अरब आने लगे थे, उन्होंने उनसे फाइट भी किया। इनफैक्ट मिहिर भोज या भोज वन राजा जो थे, उनका देख रहे हैं किंगडम हिमालय से नर्मदा नॉर्थ साउथ और ईस्ट में लोअर गंगा, वेस्ट में सिंध एरिया तक था। बट धीरे धीरे हर कोई जाता है, गुर्जर प्रतिहार राजपूत किंगडम का भी यहाँ पे विनाश हुआ। हालांकि आजकल लड़ रहे हैं कि गुर्जर थे कि राजपूत थे, आपको पता ही होगा मॉन्यूमेंट के लिए, ये सब छोड़िए। धीरे धीरे क्या होता है कि इनका डिक्लाइन होता है तो ढेर सारे राजपूत किंगडम यहाँ पे इमर्ज होने लगते हैं इंडिपेंडेंट होके, और वहीं से राजस्थान की मेन कहानी शुरू होगी। तो अगर हम बात करें मेवाड़ के एरिया की, उदयपुर के एरिया की, तो वहाँ जो अभी सिसोदिया, वो पहले गुहिला वहाँ पे आए, 940 एडी में दे बिकेम इंडिपेंडेंट। तो this became your Mewar area. Can you see, Udaipur, Rajsamand, Chittorgarh. Okay, Chauhan की बात करें तो इनका कैपिटल जो है अजमेर में था, फिर उसके बाद दिल्ली भी हुआ, उनको डिटेल में पढ़ेंगे। अजमेर, पृथ्वीराज चौहान दिल्ली तक पहुंच गए थे। कछवाहा, जो जिन्होंने अपनी बेटी की शादी की थी अकबर से, जोधाबाई की, so Kachwaha ruled from Jaipur. Jaipur को उस टाइम पे आमेर कहा जाता था, बाकी सवाई जयसिंह के नाम पे बाद में जयपुर नाम पड़ गया। फिर 200 साल जो है परमार, चौहान, चालुक्य सब लड़ते रहते हैं। जो वेस्टर्न चालुक्य थे ना, वो यहाँ तक रूल कर रहे थे एक टाइम पे, ओके, लड़ते रहते थे सुप्रीमेसी के लिए। तो सबसे पहले चौहान की बात करें, can you see this map? यहाँ पे उन्होंने शुरुआत की थी यहाँ से, शाकंभरी नाम की जगह से। उसके बाद उन्होंने अजय मेरू में कैपिटल बनाया, यही अजय मेरू आज क्या है, अजमेर है। फिर जो है दिल्ली में कैपिटल बनाया दिल्ली का। ये चौहान का रूल था, चौहान भी बोलते हैं, चौहान भी बोलते हैं। तो चलिए बात करते हैं चौहानों की। Can you see this place, Shakambhari. Shakambhari या सांभर जो जगह है वो जयपुर के पास में, ये उनका फर्स्ट कैपिटल था। और ये पूरे कंट्री को जो उन्होंने बनाया उसको उस टाइम पे कहते थे, जो इसका उच्चारण मुश्किल होता है तो मैं बोल दूं, सपद अलास्का। सपद अलास्का आज राजस्थान का पार्ट है, ये एंशिएंट मेडिवल नाम है तो उसको आप भूल जाइए। इस्टेब्लिशमेंट की थी गुर्जर प्रतिहार से इंडिपेंडेंट होकर इसकी सिंह राजा ने, ओके, उन्होंने शुरुआत की थी। फिर जो है अजय राज टू आए, उन्होंने बोला कि मेरे नाम पे कैपिटल होना चाहिए, तो वो अजमेर चले गए, अजमेर बाद का नाम है, उन्होंने अजय मेरू बनाया, आज उसका अजमेर नाम है। इस किंगडम में चौहानों में विग्रह राजा फोर, जिनको विसलदेव नाम से भी जाना जाता है, उन्होंने कैपिटल को फाइनली सांबर से अजमेर में शिफ्ट किया।
Ajay Raja founded the city of Ajmer, but capital shifting किसने की? विसल देव ने की। विसल देव की ये खासियत है, नितिन सिंघानिया पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा, पता चलेगा, या मिडिवल हिस्ट्री। हरिकेली नाटक उन्होंने लिखा, एक प्ले है ये, एंड उन्होंने ही एक स्ट्रक्चर बनाया था, आर्किटेक्चर बनाया था, उसी को बाद में कुतुबुद्दीन ऐबक ने अटैक जब किया इस एरिया में, अजमेर के एरिया में, इन एरिया में, तो अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनाया, जो कि आपके आर्किटेक्चर में आप पढ़ते हैं। इनके बारे में अगर बात करें और नीचे जाएं तो ये डायरेक्टली चौहान से रिलेटेड नहीं है, लेकिन मैंने मेंशन कर दिया है क्योंकि यहीं पे ये आएगा। अभी आपने पढ़ा ना कि चालुक्य डायनेस्टी का भी यहाँ पे इंपैक्ट था। चालुक्य डायनेस्टी के जो मूल राजा टू थे, one one seven eight eight A D में उन्होंने एक बैटल लड़ा, बैटल ऑफ कसाहरदा। उसमें उन्होंने घुरीद एम्पायर के जो इन्वेडर आ रहे थे सिंध के एरिया से, उनको हराया था। मैं इसलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि आगे जो है घुरीद एम्पायर नीचे घुसने की कोशिश करेगा और फिर आप देखेंगे कि चौहानों पे इंपैक्ट आना शुरू हो जाएगा। ओके, अब इसी में पृथ्वीराज थ्री हुए, you already know about him. One one ninety, one one nine two AD तक रहते, क्यों? सेकंड बैटल ऑफ तराई में हार गए थे वो। पृथ्वीराज चौहान को हम लोग राय पिथौरा भी कहते हैं, है ना। अपने टाइम पे तो उन्होंने खूब अटैक वगैरह किया। चंदेल किंग जो था बुंदेलखंड का, महोबा के एरिया का, परमर्दी राजा, उस पर उन्होंने अटैक किया, वो भाग गया। उसके सेनापति आला उदल जम के लड़े, जिनके लिए आज भी आला खंड गाया जाता है, और आला उदल भी मर गए और महोबा को जीत लिया, बुंदेलखंड को जीत लिया पृथ्वीराज थ्री ने, राइट। इसके अलावा चालुक्य किंग जो भीम टू था, उनको भी उन्होंने हराया। गहदवाला किंग जयचंद्र को भी हराया। तो सबको हराते जा रहे थे फाइनली। लेकिन क्या है, घुरीद एम्पायर का जो है मोहम्मद घोरी यहाँ पे घुसना शुरू करता है सिंध के एरिया से। 1191 एडी में फर्स्ट बैटल ऑफ तराई होता है। ये तराई कहाँ पे? हरियाणा के पास, जो हरियाणा में जो करनाल है उसी के पास है। उन्होंने पूरा जो है राजपूत की कॉन्फेडरेसी बनाई और फर्स्ट बैटल तो जीत लिया, लेकिन सेकंड बैटल में पूरी तैयारी के साथ आया फिर से अगले साल ही 1192 एडी में आपका मोहम्मद गोरी अटैक किया और सेकंड बैटल ऑफ तराई में पृथ्वीराज चौहान थ्री जो थे वो हार गए, जिनको पृथ्वीराज चौहान भी कहते हैं खाली। इस लड़ाई के बाद गुरीद एम्पायर डायनेस्टी ने पूरा जो है गुजरात तक का एरिया ले लिया। बीच बीच में राजपूत जो है पूरे एनसर्कल हो गए और वहीं से शुरुआत होती है after his death Delhi Sultanate is established in Delhi. 1206 से लेके 1526 तक इंडिया में दिल्ली सल्तनत रही इसी लड़ाई के कारण, मोहम्मद गोरी के मरने के बाद। ओके, ये मैंने रूलर्स ऑफ दिल्ली यहाँ पे मेंशन कर दिया है। सबसे पहले दिल्ली में राजपूत लोग थे, तोमर किंग थे वहाँ पे, फिर पृथ्वीराज चौहान, उन्होंने अपना कैपिटल भी शिफ्ट किया था थोड़े टाइम के लिए। फिर जो है यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक आया और धीरे धीरे जो है Turkish ruler, Khalji dynasty, Tughlaq dynasty, Sayyid dynasty, Lodi dynasty, right, ये सारा चला और 1526 में दिल्ली सल्तनत खत्म हो गया क्योंकि बाबर आ गया था, राइट। हिज कोर्ट पोएट, किसका कोर्ट पोएट? पृथ्वीराज चौहान के कोर्ट पोएट चंद बरदाई ने उन पे एक एपिक पोएम लिखा था, उनकी खूब तारीफ की थी, पृथ्वीराज रासो। और दूसरे एक और कोर्ट पोएट थे, पोएट थे जय नायक, उन्होंने क्या लिखा? पृथ्वीराज विजया, राइट। ये आपके आर्ट एंड कल्चर में पढ़ना होता है आपको। नेक्स्ट, अब क्या होता है कि मोहम्मद घोरी वहां पहुंच गया, अजमेर के एरिया में ऑक्यूपाई कर लिया, तो उसने अपना एक वसाल बना दिया वहां पे, अपना फेवर करने वाला इंसान गोविंद को, है ना। लेकिन ये चीज जो है सही नहीं गई दूसरे चौहान से, हरि राजा से। उन्होंने क्या किया, अपने रिश्तेदार गोविंद को वहां से डिथ्रोन किया, तो गोविंद भागे वहां से और चौहान का एक ब्रांच जो है रणथंभौर में बन गया। तो रणथंभौर में भी जो है चौहान आ जाएंगे और बाद में रणथंभौर से ये लोग लड़ाई लड़ेंगे मुगल वगैरह से, समझ गए। कुतुबुद्दीन ऐबक ने तो अजमेर को कैप्चर कर लिया, ठीक है। फिर अलाउद्दीन खिलजी, अभी क्या हुआ, हरि राजा ने डिथ्रोन किया गोविंद को, गोविंद चले गए रणथंभौर में, तो हरि राजा बैठ गए कहाँ पे, अजमेर में। फिर से कुतुबुद्दीन ऐबक आता है और जाके कैप्चर कर लेता है अजमेर को। ओके, देन आपको पता होगा अलाउद्दीन खिलजी जो अटैक करता रहता था मेवाड़ वगैरह में और ये आपके मारवाड़ वगैरह में, तो अलाउद्दीन खिलजी जो है ये जो रणथंभौर का नया जो बना चौहान का डायनेस्टी, वहां पे 1301 में उसने कैप्चर किया, वहां के वीमेन ने जौहर कर लिया। जौहर मतलब आग में कूद जाना, जो आपने पद्मावत मूवी वगैरह में देखी होगी। फिर अलाउद्दीन खिलजी जो है मेवाड़ में जाता है, नीचे वाला जो एरिया है राजस्थान का, चित्तौड़ में 1303 में, और उसको जीत के वो खिजरबाद अपने बेटे के नाम पे रख देता है। यही रानी पद्मिनी की बात हुई थी, जो कि राजा रतन सिंह की पत्नी थी। राजा रतन सिंह को वो लोग नहीं जानते क्योंकि he ruled only for one year. Rani Padmini जो है वहाँ पे जौहर करती हैं, बाकी वही महिलाएं भी जौहर करती हैं। अलाउद्दीन खिलजी छः महीने बाद वो जो है लड़ाई जीत जाता है, चित्तौड़ को हरा देता है। यहीं पे जो ये चीज़ें हुई इसके बारे में मलिक मोहम्मद जायसी ने बाद में लिखा था। ये यूपीएससी में आता है इस तरह के क्वेश्चन, कब लिखा था? नहीं, शेर शाह का जब रेन था उस टाइम पे मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत लिखी थी 1540 एडी में। दिस हैपेंड इन 1303। उसके लगभग 200 साल बाद, 250 साल बाद 1540 एडी में शेर शाह के टाइम पे, अफगान रूलर के टाइम पे, जिसने कि हुमायूं को हराया था, उस टाइम पे रानी पद्मिनी, पद्मिनी पे जो है पद्मावत लिखी थी मलिक मोहम्मद जायसी ने। देन अलाउद्दीन खिलजी जो है नीचे का जो आपने डिस्ट्रिक्ट देखा था जालौर, उस पर भी कैप्चर किया, पूरा मेवाड़ पे कैप्चर किए जा रहा है। अब आइए, आपने पढ़ लिया चौहान के बारे में, अब मेवाड़ चलिए, उदयपुर चलिए, यहाँ पे सिसोदिया राजपूत हैं, उदयपुर, चित्तौड़, चंदेरी, ये पूरा एरिया, इनफैक्ट नीचे मांडू तक जाते थे जो कि मध्य प्रदेश में पड़ता है। ओरिजिनली इनको मेदपात कहते थे। ये मेवाड़ के एरिया जो है, मेवाड़ को जो है आज जो उदयपुर भी कहा जाता है, ये मेवाड़ ऐसे एरिया है, बट उसमें जो मोस्ट सिग्निफिकेंट सिटी है उदयपुर है, city of lakes. Okay, originally ये मेवाड़ को हम लोग मेदपात कहते थे और यहाँ के राणा जो थे शिव जी के फॉर्म में बिलीव करते थे, जिनको मेदपाटेश्वर कहें या आप एकलिंग जी कहें। इसीलिए रिलीजियस मैसेज बहुत ज़्यादा था इनमें, तो ये हमेशा जो है सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार रहते थे, लड़ने के लिए तैयार रहते थे, हार नहीं मानते थे। बाकी सारे राजपूत हार मान लेंगे, ये लोग मिनिमम एक दो बार हालांकि इन्होंने भी सरेंडर किया, बट मिनिमम। 1335 सी में राणा हमीरा वहां पे आए, उन्होंने सेकंड गुहिला डायनेस्टी, गुहिला राजपूत थे ना, सेकंड गुहिला डायनेस्टी बनाई चित्तौड़ की, और वहां से सिसोदिया क्लैन निकला, गुहिलोत क्लैन, गुहिला क्लैन का, है ना। उन्होंने वहां पे फोर्ट के अंदर में, चित्तौड़गढ़ फोर्ट में ही अन्नपूर्णा माता टेम्पल भी बनवाया। और राणा हमीर सिंह ने, जो कि मेवाड़ के ये जो हैं, उन्होंने एक टाइम पे तुगलक को भी हराया था। अब ये याद नहीं रखना, this is part of the story.
इसी डायनेस्टी में आगे राणा कुंभा आते हैं, ही बिकम्स वेरी फेमस और लंबे टाइम तक रूल करते हैं और बहुत सारे राजस्थान के एरिया को जीतते हैं। इनकी खासियत ये थी कि ना म्यूजिक लवर थे, वीणा खुद बनाते थे, बजाते थे। इनका नाम भी इनफैक्ट संगीत शिरोमणि कहा गया। इन्होंने मुल-, आपके मालवा के सुल्तान को हराया, नागौर को हराया, गुजरात को हराया। मेवाड़ जो है उस टाइम पे सबसे पावरफुल राजपूत किंगडम बन गया राणा कुंभा के कारण। इनफैक्ट इन्होंने चित्तौड़ फोर्ट में जब इन्होंने मालवा के सुल्तान महमूद खलजी को हराया था, मालवा मतलब किधर आ जाएगा आपका मध्य प्रदेश का एरिया, मालवा के सुल्तान महमूद खलजी को जब इन्होंने हराया ना तो चित्तौड़ फोर्ट में एक विक्ट्री टावर बनवाया। इमेज डालने की जरूरत नहीं थी मुझे, विजय स्तंभ। ओके, इस बैटल को बैटल ऑफ सरंगपुर कहते हैं। इनफैक्ट इन्होंने संगीत राज, संगीत मीमांसा, संगीत रत्नाकर, सुप्रबंध ऐसी ऐसी किताबें लिखी और अपने कोर्ट में महेश अत्री को भी रखा, जिन्होंने ये जो आपका विजय स्तंभ है ना उसके ऊपर इंस्क्रिप्शन भी लिखा। ओके, राणा कुंभा ने एक सिटी भी बनाई बसंतपुर, और कई सारे फोर्ट बनाए। इनफैक्ट कुंभलगढ़, अचलगढ़, कुंभ अपने नाम पे ही बनाया, अचलगढ़, ये सारे इनके ही फोर्ट बनाए हुए हैं। इसी डायनेस्टी में आगे जाके राणा कुंभा के बाद आते हैं राणा सांगा, अगेन बहुत ज़्यादा वीर, 1508 से 1528 AD. He defeated Mahmud II of Malwa, defeated Delhi Sultan Ibrahim Lodi also in 1518, Ghatauli में, घटौली ग्वालियर के पास पड़ेगा। फिर से जाके उन्होंने धौलपुर में फिर से इब्राहिम लोदी को हराया, अफगान रूलर को। ओके, राणा सांगा के कंबाइंड फोर्सेस थी अलवर के मेदिनी राय के साथ मिलके, महमूद लोदी के साथ मिलके, हसन खान मेवाती के साथ मिलके, और इन्होंने बाबर से लड़ाई की बैटल ऑफ खानवा में। बैटल ऑफ खानवा, खानवा आगरा के पास, फतेहपुर सिकरी के पास पड़ेगा 1527 में। ये सारे मेदिनी राय, महमूद लोदी, हसन खान मेवाती, वो मेवात का एरिया था ना, तो हसन खान मेवाती आए थे वहां से, सबके साथ मिलके यूनाइट करके इन्होंने लड़ा बाबर के खिलाफ, लेकिन फिर भी ये जीत नहीं पाए, बाबर जीत गया। और बैटल ऑफ खानवा के बाद जो है बाबर एकदम पावरफुली यहाँ पे आ गया। बाद में मेदिनी राय बच गए थे, तो मेदिनी राय जो है फिर से बाबर के खिलाफ लड़ते हैं बैटल ऑफ चंदेरी में, है ना, ये जो मध्य प्रदेश में पड़ेगा 1528 एडी में। बाबर ने फिर से मेदिनी राय को हरा दिया, मेदिनी राय हार गए। हेल्प करने के लिए जा रहे थे ये राणा सांगा, बट पहुंच नहीं पाए। कहते हैं कि उन्हीं के लोगों ने उनको पॉइजन वगैरह कर दिया। अच्छा, बाय द वे, मीराबाई कौन थी आपको पता है? ये डॉटर इन लॉ थी राणा सांगा की। ये जो आप सुनते हैं ना, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, मीराबाई की लिखी हुई है, ये राणा सांगा की डॉटर इन लॉ थी। ओके, अब आगे आइए, बाबर ने स्टैब्लिश कर दिया, उसके बाद हुमायूं तो थोड़े टाइम के लिए रहा, वो चला गया, शेरशाह ने उसको हरा दिया। तो शेरशाह धीरे धीरे मेवाड़ वगैरह के एरिया में भी जाता है, मारवाड़ में भी जाता है। इनफैक्ट मारवाड़ में मालदेव राठौर से जाके लड़ता है बैटल ऑफ सामिल, जिसको बैटल ऑफ गिरी सुमेल भी कहते हैं, अजमेर के पास पड़ेगा। और शेरशाह जो है मालदेव राठौर को मारवाड़ में हरा देता है, बड़े इज्जत के साथ, लेकिन शासन वगैरह करने देता है, सुविधा देता है वो। शेरशाह ने ढेर सारे इंपॉर्टेंट हाईवे बनाए थे, जीटी रोड भी बनाया था। इनफैक्ट जोधपुर से चित्तौड़ का हाईवे भी शेरशाह ने बनाया था। काफी था इस मामले में शेरशाह अच्छा। अच्छा, आपने हेमू के बारे में सुना होगा, Hemchandra Vikramaditya, Panipat, second battle of Panipat, Mughal को प्रोटेक्ट करते करते, ऑल दोज थिंग्स। हम्म, सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत जो हुआ था 1556 में, उसमें हेमचंद्र विक्रमादित्य को, मुगल को प्रोटेक्ट नहीं करते, सॉरी, हेमचंद्र विक्रमादित्य की मृत्यु कब हो गई? सेकेंड बैटल, मुगल को प्रोटेक्ट तो वो कर रहे थे थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में मराठा। हाँ, हेमचंद्र विक्रमादित्य ने हेमू ने लड़ाई की और अकबर उस समय पे बच्चा था, लेकिन अकबर का जो बैराम उन्होंने मिलके सेकंड बैटल ऑफ पानीपत में हेमचंद्र विक्रमादित्य को मार दिया। बाय the way, Hemchandra Vikramaditya की जो जन्म हुआ था, जो ये अलवर जिला आपने देखा ना, वहीं पे हुआ था 1556 में जो है यहाँ पे ये हादसा हुआ। देन एक चीज आपको जाननी है कि जो आपने जयपुर का एरिया सुना, वहां पे आम, आमेर अंबर पढ़ते हैं। राजा भरमल की बेटी से अकबर ने शादी की, क्योंकि अकबर ना जान, जानता था कि राजपूत लड़ते रहेंगे, तो ही केम विद डिप्लोमेसी कि मैं शादी वादी करूंगा, अपनी बेटी की तो नहीं करूंगा, आपकी बेटी से करूंगा, और इस तरह से संबंध बने रहेंगे। तो राजा भरमल ने अपनी बेटी की शादी कर दी किससे? अकबर से। तो राजा भरमल को इंपीरियल कोर्ट में जगह मिल गई, मुगल सर्विसेज में जगह मिल गई। राजा भरमल के बेटे भगवान दास को भी मिल गई और ग्रैंड सन मान सिंह को भी मिल गई। ओके, फिर 1557 में अकबर ने अजमेर नागौर पे कब्जा किया, यहीं पे इस्लामिक शुरुआत भी हुई थी, तो इस एरिया को फिर से कब्जा किया। फिर क्या होता है, son of Rana Sanga, Rana Uday Singh two of Mewar, जिन्होंने उदयपुर सिटी बनाई थी, and then Rao Chandrasen of Rathore Marwar के एरिया में, दोनों पे मुगल ने कई बार अटैक किया। रणथंभौर चित्तौड़गढ़ को ये सब काफी हद तक डिस्ट्रॉय कर दिया गया। फिर नेक्स्ट फाइटर आते हैं बड़े इंपॉर्टेंट, महाराणा प्रताप, आपने सुना होगा, इनको प्रताप सिंह वन भी कहते हैं। ये मेवाड़ के अगेन, जो बड़े बड़े फाइटर होंगे ना वो सारे मेवाड़ के होंगे। ओके, इन्होंने बैटल ऑफ हल्दी घाटी लड़ी, किससे? जो ऊपर मान सिंह है ना अकबर के सर्विस में, वही मान सिंह की फोर्सेज जो अकबर की साइड से फिफ्टीन फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स में हल्दी घाटी आती हैं। हल्दी घाटी राजसमंद के एरिया के लिए जयमाल और पट्टा को दे देते हैं, वो लोग लड़ाई करते रहते हैं। फिर राणा अमर सिंह वन आते हैं, he bought battle with Jahangir forces in Devar in 1606 AD. Then Chittor, Ranthambore, ये सारे जो है हारने लगते हैं। फाइनली मेवाड़ के अमर सिंह जो है वो सबमिट कर देते हैं जहांगीर के टाइम पे अपने आप को कि हम चलो आपके अंदर हो गया है ना। फिर औरंगजेब के टाइम पे फिर लड़ाई होती है। औरंगजेब के टाइम पे हालांकि अच्छे संबंध थे, सवाई जयसिंह अंबर गए जयपुर के रूलर, तो सिटी ऑफ जयपुर का जो नाम पड़ा वो सवाई जयसिंह के नाम पे ही पड़ा। और देखिए राणा राज सिंह वन एंड दुर्गादास राठौर, ये मिलकर औरंगजेब से लड़ते हैं, this is not important.
अब क्या होता है कि धीरे धीरे मुगल के टाइम पे सारे राजपूत स्टेट्स को सूबा ऑफ अजमेर, मैंने बोला ना अजमेर और नागौर इंपॉर्टेंट थे सेंटर, तो सूबा ऑफ अजमेर के अंदर सारे राजपूत स्टेट को ग्रुप करके डाल दिया जाता है। राजपूत भी थके रहते हैं, मुगल भी परेशान रहते हैं, यहाँ से एडमिनिस्ट्रेशन मुगल एम्पायर का चलता है। फिर जैसे ही लेकिन यहाँ पे 1707 में डेथ होती है औरंगजेब की, तो मराठा आ जाते हैं। मराठा जो है लेट एटीन से लेके अर्ली नाइनटीन सेंचुरी पे ये पूरे एरिया में अपना रूल चलाते हैं। फिर आपको पता है लेकिन मराठा को कौन हराता है? ब्रिटिश हराते हैं। ब्रिटिश पैरामाउंसी हो जाती है पूरे एरिया में, और ब्रिटिश जो है इसको क्या नाम देंगे? राजपूताना प्रोविंस 1818 में। और वहाँ पे एक ऑफिस बनाएंगे, राजपूताना एजेंसी ऑफिस। क्यों? क्योंकि वहाँ पे उनको एक एजेंट भेजना है, वो एजेंट डायरेक्टली रिपोर्ट करेगा गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को। ये तो राजपूताना प्रोविंस था जो कि पैरामाउंसी के अंदर था। इसके साथ ही साथ यहाँ पे एक छोटा सा ब्रिटिश प्रोविंस भी था, अजमेर मरवाड़ा, है ना। और ये पॉलिटिकल एजेंट कहाँ बैठता था राजपूताना एजेंसी का ब्रिटिश वाला? माउंट आबू में जाके एकदम ठंडा मजा लेता था। अजमेर मेरवाड़ा हो गया ब्रिटिश प्रोविंस, और ये हो गया पैरामाउंसी वाला प्रोविंस राजपूताना। ये दोनों एरिया ब्रिटिश के अंदर हो गए काइंड ऑफ। अजमेर मेरवाड़ा सीधा हो गया। ये अजमेर मेरवाड़ा आया कैसे था? ये मराठों ने जो है दौलत राव सिंधिया ने एक ट्रीटी के थ्रू 1818 में ब्रिटिश को दिया था, राइट। फाइनली जब इंडिया इंडिपेंडेंट होती है तो थर्टीएथ मार्च 1949 को राजपूताना जो है इंडिया में यूनियन में इंटीग्रेट होता है, साथ ही साथ अजमेर मेरवाड़ा भी जो है इंटीग्रेट होता है और राजस्थान नाम पड़ता है। यही जो है स्टेट का डे है, state founding day, thirtieth March 1949 by the way. एक नॉलेज की बात की दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश उदयपुर में बैठ के लिखी थी। फाइनल फॉर्म जो है राजस्थान का और सिक्स स्टेजेस में ऑर्गेनाइज होता है, और जब फाइनली 1956 में स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट फोर्स में आता है, तो आज जो आप राजस्थान का स्ट्रक्चर देख रहे हैं वो उस टाइम का बना हुआ 1956 का। ठीक, we are done with the history of Rajasthan. कितना टाइम लगा? 35 मिनट, इजी। अब आपका मेन पोर्शन शुरू होता है, यहाँ से थोड़ा सा मैं स्लो डाउन हो जाऊंगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले ये समझिए कि टेम्पल आर्किटेक्चर के जो डिफरेंट टाइप्स हैं, आपने द्रविडियन सुना होगा, वेसर स्टाइल सुना होगा, आपने नगर स्टाइल सुना होगा। उसमें नगर स्टाइल में भी ढेर सारे उसके सब क्लासिफिकेशन हैं। उस सब क्लासिफिकेशन में एक क्लासिफिकेशन है Solanki school of temple architecture, जिसको हम लोग मारू गुर्जरा स्टाइल भी कहते हैं। नाम से पता चल रहा है गुजरात, राइट। सोलंकी, सोलंकी राजपूत भी राजस्थान के नहीं हैं, गुजरात के हैं बाय द वे. ये नगर स्कूल का ही आर्किटेक्चर का एक सब टाइप है। ये गुजरात राजस्थान दोनों में मिलेगा, बट मोस्टली आपको गुजरात में मिलेगा। फिर भी राजस्थान मेंशन आया है तो मैंने कर दिया। अब आपको नितिन सिंघानिया से ये जाके सोलंकी स्कूल पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके कुछ स्पेशल फीचर्स हैं, खासकर तो ये है कि इसकी जो वॉल होती है उस पर कोई कार्विंग डिजाइनिंग नहीं की जाती है। गर्भगृह जो है वो मंडप से इंटरनली एक्सटर्नली दोनों तरफ से कनेक्टेड होता है। आर्च्ड गेटवे जिसको तोरण बोलते हैं, ये आपको इस तरह का यहाँ पे देखने को मिलेगा, राइट। स्टेप टैंक हैं बड़े इंपॉर्टेंट, ये आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ। कैन यू सी, ये स्टेप्स बने हुए हैं, बीच में एक टैंक है टेंपल के सामने, हर स्टेप पे एक छोटी छोटी श्राइन बनी हुई, छोटा टेंपल, इसको टेंपल ही बोलते हैं, छोटी छोटी श्राइन बनी हुई है, राइट, हर स्टेप पे, ये इसकी खासियत है। ये जो आप इमेज देख रहे हैं मोधेरा सन टेम्पल की, आपको कई जगह पे मैंने जो इमेज डाली है वहाँ पे कैप्शनिंग नहीं दिखेगी, वो जानबूझ के किया हुआ है ताकि आप अपना दिमाग लगाएं, मैं एक्सप्लेन करूँ और आप समझें, कैप्शनिंग की ज़रूरत नहीं पड़े। फिर भी मैंने यहाँ पे डाला है, चलिए कोई बात नहीं क्योंकि दो आ रहे थे। मोधेरा सन टेम्पल तो मेनली आपको गुजरात में ही मिलेगा। अब यूपीएससी इजी क्वेश्चन पूछता है, वो पूछेगा कि क्या सन टेम्पल एक ही है? अरे मेरे औरंगाबाद में भी फेमस है देवस्थान करके सन टेम्पल, मल्टीपल है sun temple by the way. तो मोधेरा सन टेम्पल आपको, और पूछ चुका है इस तरह के क्वेश्चन, सन टेम्पल इसमें कहाँ कहाँ पे है ऐसा, कभी शिव जी के बारे में पूछा है। ओके, तो ये सारे आप देख रहे हैं कि यूनिक फीचर इसके हैं कि स्टेप टैंक होता है जिसको कि हम लोग यहाँ पे सूर्य कुंड कहते हैं, है ना, टेम्पल के प्रॉक्सिमिटी पे, और उसमें छोटे छोटे टेम्पल, छोटे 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 श्राइन जो है लगे रहते हैं, वुडन कार्विंग भी होती है। Most of this temples are east facing, और इस तरह से डिजाइन किए जाते हैं कि जब इक्विनॉक्स आएंगे ना तो सन रे डायरेक्टली सेंट्रल श्राइन पे यहाँ पे जाएगी, इस तरह का डिजाइन किया हुआ रहता है। मोधेरा सन टेम्पल तो एग्जाम्पल है गुजरात का, राजस्थान का बहुत अच्छा एग्जाम्पल नहीं मिल रहा था, लेकिन पाली जिला जो है वहाँ पे रनकपुर नाम की जगह है, वहाँ पे जैन टेम्पल जो है कुछ लोग कहते हैं कि इसी डिजाइन में बना हुआ है। बाय the way Modhera वाला जो सन टेम्पल है वो भीम वन गुजरात के किंग ने बनाया था, क्योंकि गुजरात में ही है। ओके, रनकपुर पाली में जैन टेम्पल जो है ये लोग कुछ लोग कहते हैं कि इसी स्टाइल में बना हुआ है, कुछ लोग कहना है कि ऐसा नहीं है, बट डाला क्योंकि कुछ लोगों का मानना है कि ये भी सोलंकी स्टाइल में बना हुआ है। अच्छा, कुछ और temple not Solanki style but special temple, ये आपका जो बीकानेर है वहाँ पे ना देशनोक नाम की जगह है, वहाँ पे गॉडेस दुर्गा को एक टेम्पल डेडिकेटेड है राजपूतों के द्वारा, महाराजा गंगा सिंह ने बनाया था, करनी माता टेम्पल। इसकी खासियत ये है कि यहाँ पे रैट्स होते हैं, चूहे होते हैं और पवित्र माने जाते हैं। अगर आपको व्हाइट चूहा में दिख गया तो आप मान लीजिए कि आपको काम बनने वाला है। देन और टेम्पल की बात करें, दिलवारा जैन टेम्पल, ये माउंट आबू में है। माउंट आबू जो एरिया है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, वो काफ़ी ठंड होती है वहाँ पे, हाईएस्ट पीक भी है गुरु शिखर वहाँ पे। माउंट आबू राजस्थान में जो है वहाँ पे फाइव मार्बलस टेम्पल है, मार्बल के बने हुए हैं, इंट्रिकेट कार्विंग है, ऐसे ऐसे आपको ढेर सारे पिलर देखने को मिलेंगे। ओल्डेस्ट क्या है इसमें पांचों टेम्पल में? विमल वसाही टेम्पल, इसको विमल शाह ने बनाया था एलेवेंथ सेंचुरी एडी में। इसके अलावा लूना वसाही, पित्तलहार, पार्श्वनाथ है ना, जैन टेम्पल्स, महावीर स्वामी, ये सारे जो है थर्टीन से सेवनटीन सेंचुरी के बीच में बने। एक नॉलेज की इंफॉर्मेशन कि ये जो वर्ड है देरासार, जैन टेम्पल के लिए गुजरात में यूज़ किया जाता है और साउदर्न राजस्थान में यूज़ किया जाता है। कर्नाटक में जैन टेम्पल को हम लोग बसाड़ी कहते हैं बाय द वे। चलिए, अब ये तो आपने टेम्पल वाला पढ़ लिया। इन जनरल जब मुगल आर्किटेक्चर चल रहा था तो राजपूतों का अच्छा संबंध था मुगल से, तो ये भी मुगल का बहुत कॉपी करते थे, साथ में अपना कुछ यूनिक फीचर भी डालते थे। इससे जो आर्किटेक्चर बना, इसी तरह आपको पेंटिंग में मिलेगा, मिनिएचर ये लोग भी करेंगे राजपूत, लेकिन थोड़ा यूनिक फीचर मिलेगा। तो Rajput style of architecture develop हुआ मुगल पीरियड के दौरान, है ना। इसमें ढेर सारे उन्होंने पैलेस बनाए, फोर्ट बनाए, इसके कुछ यूनिक फीचर्स हैं।
ये they use the concept of hanging balcony, okay, झरोखा, ये आप देख रहे हैं बालकनी एकदम लग रहा है कि बाहर निकल जाएगी, है ना, शीशा लगा होता है, काफ़ी ग्लास वर्क भी होता है। ये नूपुर पालीवाल ने हमारे मैपिंग के स्टूडेंट ने भेजा था। और ये जो आप देख रहे हैं लौंडा यहाँ पे बैठा हुआ, सॉरी, ओहो, खैर वहीं पे हवा महल का ही है ये भी part. They use the concept of hanging balcony, झरोखा, झरोखे, झरोखा से कोई गाना है क्या? हम्म? हम्म, याद करके बताइएगा तो। Which were constructed in all shapes and sizes. Cornic, cornices were built in the shape of an arch such that the shadow took the shape of a bow. खैर आइए, जैसे आर्किटेक्चर कॉपी हुई वैसे ही मिनिएचर पेंटिंग भी कॉपी हुई। बट याद रखिएगा भारत में बहुत पहले से अर्ली मिनिएचर पेंटिंग चल रहा था, राइट। एट्थ से ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच ही डेवलप हो गया था। उसके दो स्कूल थे, एक पाल स्कूल बंगाल के एरिया में, एक था अपभ्रंश स्कूल। इसमें से जो अपभ्रंश स्कूल है इसका आप यहाँ पे एक इमेज देख रहे हैं, आपको दिख रहा होगा भगवान वगैरह की इमेज है। अब अपभ्रंश स्कूल ऑफ आर्ट जो है मिनिएचर पेंटिंग, ये पता आपको राजस्थान के मेवाड़ एरिया में ही डेवलप हुई, सिसोदिया वाले एरिया में, इलेवेंथ से फिफ्टीन सेंचुरी के बीच में, बीच में। शुरुआत में ये जैन पेंटिंग होती थी, है ना। लेटर इसमें वैष्णव स्कूल आ गया, वैष्णवाइट स्कूल, हिंदू वाला। और जैसे ही हिंदू वाला आया तो Geet Govind, secular love, all these paintings became around that. Early Jain phase में जो पेंटिंग की जाती थी पाम लिप पे की जाती थी, बट जैसे ही वैष्णव कल्चर इसमें आया तो पेपर पे किया जाने लगा, पेपर का आविष्कार भी हो गया था। Even though the paintings were made as illustrations for book, book जैसे होती है ना, उसमें मान लीजिए कुछ लिखा हुआ उसके इलस्ट्रेशन के लिए, तो फिर भी मतलब बड़ा होता था तो आपको पता है ना वॉल पे जो पेंटिंग करते हैं मुराल पेंटिंग कहते हैं, तो ये लोग ना कुछ स्पेशल नहीं करते थे इलस्ट्रेशन के लिए, इल्यूमिनेशन के लिए। मुराल पेंटिंग को छोटा बना दिया, बोल दिया मिनिएचर हो गया, किताब में डाल दो। कलर का, हर कलर का सिंबल का मीनिंग होता था, यहाँ पे एक सिंबलिक मीनिंग होता था। और जनरली ये लोग red, yellow, ochre colour use करते थे। बाद में ब्राइट गोल्ड कलर वगैरह भी यूज किया गया। अब इतना ये याद नहीं रखना, यूपीएससी पूछेगा आपको अपभ्रंश स्कूल ऑफ आर्ट कहाँ डेवलप हुआ, किस टाइप का था, ये मिनिएचर पेंटिंग था। अच्छा, इसमें से कुछ फेमस एग्जाम्पल है कल्प सूत्र और कालकाचार्य कथा फ्रॉम फिफ्टीन सेंचुरी, ये जो है मिनिएचर पेंटिंग किए गए थे। ओके, आइए, मुगल के दौरान क्या हुआ कि जब मुगल कोर्ट वगैरह मतलब काफ़ी पिछड़ गए या कहिए कि राजपूत वगैरह का भी उदय हो गया, तो कई सारे जो पेंटर है ना मुगल कोर्ट से लोकल चले गए। तो एक पहाड़ी स्कूल ऑफ पेंटिंग डेवलप हुई, रीजनल पेंटिंग, एक राजस्थानी स्कूल ऑफ पेंटिंग हुई। राजस्थान में डिफरेंट राजपूत किंगडम है, तो राजस्थानी स्कूल पेंटिंग के जो है डिफरेंट पार्ट बन गए। चूंकि राजपूत इसको देखते थे तो इसको synonymously Rajput school of painting भी कहा जाने लगा। हालांकि रिसेंटली करंट अफेयर में बहुत डिटेल में आया है राजस्थानी पेंटिंग, वो डालूंगा बाद में। सबसे पहले बात करें मेवाड़ की, सिसोदिया वगैरह की, तो वहाँ पे एक पेंटर थे काफ़ी सेवनटीन सेंचुरी में famous, Sahibdin. Sahibdin literary text, Ragmala, Ramayan, Bhagavat Purana, इन सब का डिपिक्शन करते थे। जैसे उनकी डेथ होती है तो वहाँ पे जो पूरा है ना तमाशा पेंटिंग शुरू हो जाती है। तमाशा पेंटिंग क्या होता है, जो कोर्ट के सेरेमोनियल हैं, सिटी की जो लाइफ है, वो सब डिपिक्शन करने लगना। पहले साहिबदीन क्या करते थे, रिलीजियस टेक्स्ट का डिपिक्शन करते थे। उनकी डेथ के बाद लोग लग गए पूरा, देखिए कोर्ट का प्रोसेसन, सिटी लाइफ, तमाशा चल रहा है पूरा, तमाशा पेंटिंग कहा जाने लगा। फिर मारवाड़ का एरिया, मारवाड़ एरिया में क्या हुआ, जोधपुर बीकानेर में राठौर रूल करते थे और जैसलमेर में भट्टी रूल करते थे। तो जोधपुर बीकानेर में एक जैसा डेवलप होगा राठौर वाला, भट्टी वाला थोड़ा अलग डेवलप होगा जैसलमेर में, बट ये पूरे एरिया मारवाड़ में है। ब्राइट कलरफुल क्लोथ पहनी रहेंगी वीमेन, वीमेन की पेंटिंग होगी। बाद में जोधपुर पेंटिंग जो है इसमें एक्स्ट्राऑर्डिनरी हो जाता है। मान सिंह के टाइम पे उन्होंने वहां पे शिव पुराण के लिए, नाट चरित्र के लिए, दुर्गा चरित्र के लिए, पंचतंत्र के लिए, सबके लिए पेंटिंग करवाई। ओके, अच्छा, इसी मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग में वेरी फेमस, जिस पे यूपीएससी ने डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था बनी ठनी करके, किशनगढ़ स्कूल और बूंदी स्कूल भी डेवलप होता है मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग में। तो राजपूत के अंदर मारवाड़ एक हो गया, मारवाड़ के अंदर किशनगढ़, बूंदी, तो इसलिए अलग से देखना है क्योंकि यूपीएससी ने डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था। ये बनी ठनी है, बनी ठनी कौन थी सुनिए। किशनगढ़ स्कूल ऑफ पेंटिंग की बात करें तो सेवनटीन एटीन सेंचुरी में यहाँ के राजा थे, प्रिंस थे सावंत सिंह, और उनकी बिलव्ड जो थी वो थी बनी ठनी। तो दोनों की पेंटिंग होती थी, रोमांस भी होता था, भक्ति की भी पेंटिंग होती थी। और राजा कुछ मान लीजिए कि लिख रहे हैं, कवि कुछ बोल रहे हैं, पेंटर कुछ कर रहे हैं, इन्हीं के इंटरप्ले से पूरा का पूरा ही पेंटिंग बनता था। तो प्रिंस और लवर कौन है? सावंत सिंह। वैलेंटाइंस डे याद आ रहा मुझे। नगरीदास कौन? पोएट, वो कुछ लिखें, और निहाल चंद पेंटर, ये सारे मिलके जो है पेंटिंग करते हैं, राधा कृष्णा के रिलेशन की भी डिपिक्शन करते थे। एक हुआ फिर किशनगढ़ स्कूल हो गया मारवाड़ के अंदर, एक बूंदी स्कूल कोटा के आसपास, ये भी मारवाड़ के अंदर सेवनटीन से नाइनटीन सेंचुरी में। यहाँ पे दो भाई थे एक्चुअली, बूंदी कोटा में बट गया दोनों भाई, तो बूंदी में कोटा में हड़ौती के एरिया में दो भाई थे, इन्होंने अपनी पेंटिंग डेवलप कर ली। यहाँ पे कृष्ण भक्ति पे लोकल वेजिटेशन खास इस, इसकी खासियत है, लोकल वेजिटेशन काफी दिखाया जाता था, यू कैन सी दैट, है ना। स्काई के कलर वेरी करते थे और स्काई कलर में कहीं ना कहीं आपको रेड रिबन दिखने को मिलेगा। अच्छा, इसके अलावा एक यहाँ की फोक पेंटिंग है, फाड़ पेंटिंग। फाड़ पेंटिंग क्या होता है? स्क्रॉल पेंटिंग होती है, उसको स्क्रॉल को खोलेंगे और कहानी बनती जाएगी, स्क्रॉल टाइप, है ना। रिलीजियस लोकल डेटीज यहाँ पे दिखाए जाते हैं। लोकल डेटीज कौन होते हैं? जो विलेज को प्रोटेक्शन करने के लिए जिन्होंने जान दी, लड़ाई लड़ ली, जैसे देवनारायण पाबू जी काफ़ी फेमस हैं, इनको डिपिक्शन करते थे ये लोग। पंद्रह से तीस फीट लंबाई हो सकती है, वेजिटेबल कलर यूज करते थे बाय द वे. ये हो गया आपका पेंटिंग वगैरह। अब आइए फोक म्यूजिक में। पानी भरने के लिए वीमेन जाती हैं डेजर्ट के एरिया में, मटका लेके बहुत दूर दूर, मटके रहेंगे तो आवाज़ तो आएगी। <laughs> तो वहाँ बैठ के अपने घर की बातें करना, सास बहू की बातें करना, इस तरह से चीज़ें, गाने लगना, ये म्यूजिक जो है फोक म्यूजिक बहुत सुंदर राजस्थान का पनिहारी फो, फोक म्यूजिक है। इसमें वीमेन जो है वाटर लेकर आती हैं, वाटर टैंक से कहीं हाउस होल्ड में जाती हैं, मटका वो बीच में गाने लगती हैं, है ना। अपने जो भी उनके कंसर्न हैं वहाँ पे सुनाया। समटाइम्स दे मतलब रोमांटिक बातें भी किया, हमको लड़का मिला था, अरे मटका पर हमारा मारा तो जोर से तो हमको मटका मेरा गिर गया, हमको याद है नहीं सलमान खान की मूवी, थप्पड़ से डर नहीं लगता, प्यार से डर लगता वाला, है ना। Hence they are romantic in nature, कुछ भी बिचिंग कर लो। They also talk about contentious relationship between mother in law daughter in law.
एक चलिए मांड, मांड क्या है? ये इसके लिए बार्ड होते हैं, ग्रुप होता है, वो सिंग करता है, राजपूत रूलर की तारीफ करते हैं ना। एक होते हैं भट्ट, वो भी यही करते थे। राजा जब लड़ाई लड़ने जाता था ना तो भट्ट लोग क्या कहते थे, अरे राजा हमारे मस्त एकदम मार देंगे दबा के, तीर चलाएंगे देर से, सोएंगे कुबेर से, वगैरह वगैरह वगैरह, मारेंगे हमारे राजा, तीर ऐसा जाएगा, एक तीर जाएगा पांच मर जाएंगे, वो हमारे राजा। इसी तरह से मांड भी यही काम करते थे, सिंगिंग बार्ड थे, राजा की बड़ाई करते थे, है ना। <laughs> उसको क्या बोलते हैं, आ, क्या करते, किसी की झूठी तारीफ करते हैं तो क्या बोलते हैं, जैसे आप मेरी करते हो, क्या बोलते हैं उसको, हम्म, कुछ तो बोलते हैं, चापलूस वगैरह बोलते हैं। खैर आप तो बहुत अच्छे हो, आप कहाँ तारीफ करते हो, आप तो दो बातें सुना देते हो। मैपिंग का लेक्चर बना आ रहा हूँ जग जग के, फिर भी ये नहीं हुआ कि जाके IAS Corridor के गूगल करें और वहाँ पे जाके रिव्यू दे दें 5 स्टार। जब बोलता हूँ तब करते हो, नहीं ठीक है कोई बात नहीं, दो चार आ जाए तब करिएगा, है ना। मांड तो it is considered close to thumri. ये ना पूरा क्लासिकल है ना पूरा फोक है, जैसे ठुमरी और गजल ना पूरे क्लासिकल नहीं होते, पूरे फोक नहीं, तो बीच बीच का मैटर होता है, उसी की तरह है। इनफैक्ट केसरिया बालम, अरे केसरिया बालम ऐसे गाना है ना, पधारो मारे देश, तो ये जो है मांड स्टाइल में ही है। एक होता है हवेली संगीत, कभी बुलाओ हमें हवेली पे, सुनाओ हमें हवेली संगीत। ये जो म्यूजिक डेवलप हुआ राजस्थान में, गुजरात में डेवलप हुआ, अब भी पूरे कंट्री में फैल चुका है। एंड ऑब्वियसली इसको शुरुआत में टेम्पल प्रेमिसेज में गाया जाता था, अब ये आउटसाइड टेम्पल भी हो गया, है ना। इसको आज जो है इसका रिलीजियस सिग्निफिकेंस इतना है कि पुष्टि मार्ग संप्रदाय, बाय, बाय the way ये जो संप्रदाय है पुष्टि मार्ग संप्रदाय, पुष्टि मार्ग संप्रदाय आपने सुना होगा, वल्लभाचार्य का है ना शायद। तो पुष्टि मार्ग संप्रदाय को जो लोग फॉलो करते हैं वो राजस्थान में बहुत हैं। इनफैक्ट उनका नाथद्वारा नाम का पूरा टेम्पल है, पिलग्रिम साइट है पुष्टि मार्ग संप्रदाय का, और वहाँ पे श्रीनाथ जी टेम्पल है, ओके, ये याद रखें आप। नाउ नितिन सिंघानिया में इंफॉर्मेशन थी तो मैंने डाल दिया है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में। चिकारा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो है बाउड ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, राजस्थान में यूज होता है, उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश में यूज होता है। मशक क्या है, एक फोक इंस्ट्रूमेंट है, गढ़वाल रीजन उत्तराखंड राजस्थान उत्तर प्रदेश में यूज होता है। अच्छा, राजस्थान में कुछ सिंगिंग कम्युनिटी भी है, जैसे अभी आपने देखा ना मांड गाने के लिए बार्ड होते हैं। राजस्थान में जोगी भोपा ये सिंगिंग कम्युनिटी है। इनफैक्ट मुस्लिम ट्राइबल कम्युनिटी भी है गुजरात राजस्थान में, जो कि मुस्लिम राजपूत रूलर को, जिन राजपूत ने कन्वर्ट कर लिया, उनको तारीफ करने के लिए लंघा कम्युनिटी। इसी तरह से मिरासी कम्युनिटी है जिसको हम लोग मंगनियार भी कहते हैं, मुस्लिम कम्युनिटी राजस्थान में, है ना। ये एक इंस्ट्रूमेंट चलाते हैं कमाइचा और सिंग करते हैं क्लासिकल फोक, फोक म्यूजिक। ये हो गया म्यूजिक वगैरह। अब आइए नाचने पे। घूमर डांस मैंने आपको बोला था ना, भील ट्राइब से शुरुआत हुई थी। घूमर डांस को हम लोग गंगौर फोक डांस भी कहते हैं। वीमेन जो है भील ट्राइब की, इसको अब, अब हर कोई करता है यार, मेरे बिहार में भी घूमर करते हैं हम लोग शादी के टाइम पे पकड़ के झूमर करते हैं हम लोग, वो सॉरी झूमर करते हैं। मूवी में भी तो था पद्मावत वगैरह में। इट इज कैरेक्टराइज बाय ये तरह तरह के मूवमेंट, ये, ये पूरा है मूवमेंट ऑफ द वीमेन। एक तो मुझे समझ में नहीं आता, वीमेन जब लहंगा पहनती हैं तो उसको हाथों से ऐसे फैला क्यों लेती हैं पूरा, पूरा देखो मेरा लहंगा जो है पूरा व्यू आना चाहिए कि कितना सुंदर है। सिंपली खड़े हो जाओ, फोटो ले लो, हाँ दोनों हाथों से पकड़ के उसको फैला देंगे लहंगा।
वीमेन गजब होती हैं। Kalbelia folk dance snake like movement होता है। कालबेलिया कम्युनिटी, ट्राइबल कम्युनिटी इसको करती है राजस्थान में। आप अगर जाएंगे डिजर्ट फेस्टिवल वगैरह में तो देखेंगे आप, है ना। इनमें बीन वगैरह भी होता है, स्नेक चार्मर वगैरह भी होते हैं, और पूरा एकदम लगता है कि डांस एकदम स्नेक जैसा होगा। इनके ब्लैक कपड़े होते हैं पूरे। इनफैक्ट यूनेस्को का जो इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज है उसमें कालबेलिया फोक सॉन्ग को डाला गया, बाय द वे, पता है? You should know that. अच्छा, और चलिए राजस्थान में नाचने गाने पे, ये तेरह ताली है, आप देख रहे हैं मटका वटका रखा गया, ताली बजाई जा रही है। ये कमर ट्राइब सेलिब्रेट करती है, वीमेन जो है ग्राउंड पे बैठती हैं और तेरह ताली करती हैं और मंजीरा वगैरह बजते हैं। डिफरेंट पार्ट ऑफ बॉडी में आप देख रहे हैं मंजीरा वगैरह लगा हुआ है, साउंड बनती है उससे। भवाई क्या है? ये प्ले है, नाटक है, ओके, फोक पॉपुलर यहाँ का फोक थिएटर है राजस्थान का। और यहाँ पे डांस वगैरह करने के साथ साथ नरेशन भी होता है, और जनरली रोमांटिक होता है, ठीक है। और कई बार परफॉर्मर जो है अर्दन पॉट भी बैलेंस कर सकते हैं अपने सिर के ऊपर, ज़रूरी नहीं है हमेशा, ओके। सेमी क्लासिकल म्यूजिक होता है, फोक स्टाइल में बजता है, झंझर ढोलक वगैरह बजाए जाते हैं। और जो इसका सूत्रधार होता है, जो मेन आवाज़ देगा, known as Nayak in the Bhavai theatre. सूत्रधार को क्या कहते हैं? नायक। इसके अलावा और भी हैं प्ले वगैरह। स्वांग, स्वांग बस राजस्थान में नहीं होता, हरियाणा में भी होता है, याद रखिएगा। यहाँ पे म्यूजिकल ड्रामा होता है, ये सॉन्ग जो है वर्सेज में गाए जाते हैं। बाकी एक तारा, हारमोनियम, संगानी, संग, सारंगी, ढोलक, खरताल या खुद को कुछ को भी बजा लीजिए, स्वांग तो हो ही जाएगा। इसको हटा दो, स्वैग कर दो, स्वैग है भाई, ओके। मिमिक्री वगैरह की जाती है, डायलॉग वगैरह तो हंसी मजाक होता है। कठपुतली तो आप ऑलरेडी जानते हैं, ट्रेडिशनल स्ट्रिंग पपेट है राजस्थान के, पपेटरी में हम लोग पढ़ते हैं इसको, कठपुतली। कठपुतली के पैर जनरली नहीं दिखाए जाते, कट मीनिंग वुड, पुतली मीन डॉल। ऊपर जो है डो यहाँ पे लगी रहता है, ऊपर हम लोग इसको कंट्रोल करते हैं। Puppets are covered in bright traditional Rajasthani dress, और आपको ड्रामेटिक फोक म्यूजिक वगैरह बजाया जाता है और लेग वगैरह जहाँ तक हो नहीं दिखाया जाता। आर्ट एंड कल्चर में राजस्थानी लिटरेचर की बात करें, बाय द वे साहित्य अकादमी अवार्ड जो है ना, इंडिया की जो शेड्यूल्ड लैंग्वेज है उसमें तो मिलता है, इसके अलावा राजस्थानी में जो कि एक शेड्यूल्ड लैंग्वेज नहीं है, और इंग्लिश में भी मिलता है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। राजस्थानी लिटरेचर की बात करें तो मिडिवल राजस्थानी लिटरेचर जो है उसमें ढेर सारे डायलेक्ट हो गए। आपको बार आपको एक बार इमेज भी दिखाऊंगा, राजस्थान में इतने सारे डायलेक्ट हैं ना, खैर वो बिहार में भी हैं उसी तरह से। लेकिन दो तरह के फिक्शनल राइटिंग यहाँ पे फेमस हुए, Dingal fictional writing, Pingal fictional writing, है ना। मोस्ट फेमस टेक्स्ट जो है ढोला मारू है इस कॉन्टेक्स्ट में। इसके अलावा मीराबाई ने ब्रज में लिखा था, उनके भी चीज़ें फेमस है काफ़ी। राजस्थानी राइटर के जनरली जो स्टोरी थे वो ओरल थे नेचर में, और बार्ड उनको इधर एक जगह से दूसरी जगह वीर काव्य लेके जाते थे, विक्ट्री ऑफ हमारे राजा जी की तो कैसे जीत गए, इन सब चीज़ों की तारीफ करना। अच्छा, राजस्थान के फेयर काफ़ी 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 फेमस हैं। ये जो आप इमेज देख रहे हैं ऊँट वगैरह को सजा के लाया गया, ऑब्वियसली पुष्कर फेयर की बात कर रही है ये इमेज। पुष्कर मेला एनुअल फेयर है जो कि कार्तिक पर, कार्तिक पूर्णिमा के दिन शुरू किया जाता है और ऑलमोस्ट एक वीक होता है। कैटल वगैरह का लार्जेस्ट फेयर है पूरे वर्ल्ड में, कैमल का, है ना।
एक है कोलायत फेयर, फेयर, कपिल मुनि फेयर भी कहते हैं। कपिल मुनि काफ़ी लोगों के लिए अच्छा काम करते थे, तो बीकानेर में ना लोग जाते हैं और यहाँ पे अर्पण वगैरह करते हैं। ये बीकानेर राजस्थान में होता है कोयला कोलायत फे, फेयर। ये भी कार्तिक पूर्णिमा के दिन किया जाता है। वहाँ पे लोग आते हैं, यहाँ पे एक लेक है कोलायत लेक, वहाँ पे डिप लेते हैं और बोलते हैं कि उनके पाप धुल जाएंगे। ओके, कपिल मुनि के नाम पे है, वो लोगों के लिए बहुत कुछ करते थे। इसके अलावा एक चल रहा है डेजर्ट फेस्टिवल, ये नॉर्मल है, यहाँ पे पूरा डेजर्ट की सारी चीज़ें प्रदर्शन की जाएंगी, आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जाके घूम सकते हैं, खा पी सकते हैं। गंगौर राजस्थान का एक स्प्रिंग फेस्टिवल है जो कि मैं बस अलग से मेंशन करना चाहता था। सारा हमने कवर कर लिया भाई यूनेस्को पे। तो यूनेस्को साइट्स हैं क्या राजस्थान में? ऑब्वियसली हैं। सबसे पहले जो केवलादेव नेशनल पार्क है वो ना रामसर साइट भी है, उसमें भी मॉन्ट्रियॉक्स रिकॉर्ड में है, उसके अलावा वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, नेशनल पार्क भी है। तो केवलादेव याद रखिएगा मैन मेड है, यूपीएससी ये भी पूछता है, है ना, मैन मेड है कि क्या है, ना ना मैन मेड है। इनफैक्ट वाटर बाहर से सप्लाई करनी पड़ती है साइबेरियन क्रेन के लिए यहाँ पे। ओके, माइग्रेटरी रेजिडेंट बर्ड सब यहाँ पे आपको मिलेंगे, वाटर बर्ड बहुत मिलेंगे, रामसर कन्वेंशन में भी प्रोटेक्टेड है। ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। इसके अलावा जंतर मंतर शुरुआत में पढ़ा था आपने जयपुर में, है ना, हिस्टोरिक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी, या इसको राजपूत किंग सवाई जय सिंह ने बनवाए थे, जिनके नाम पे जयपुर का नाम है जंतर मंतर को। इसके अलावा जयपुर सिटी पूरा का पूरा ही राजस्थान का जो है ना, ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आता है। सवाई देखिए जय सिंह टू ने इसको फाउंड किया था, मतलब बनाया था। यहाँ पे कुछ important building, Hawa Mahal palace, Govind Dev ji temple, city palace, Jantar Mantar, ये सारे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में। इनफैक्ट जंतर मंतर तो अलग से है, बाकी जयपुर की तो चीज़ें हैं। अच्छा, रिसेंटली क्या हुआ, यूनेस्को ने क्या किया कि राजस्थान में बहुत सारे फोर्ट थे, तो अब सबको तो नहीं देगा ना वर्ल्ड हेरिटेज साइट, कितना दे, अनगिनत है। उन्होंने क्या किया कि छः चुने फोर्ट और छः चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, रणथंभौर, गगरौन, अंबर और जैसलमेर, सबको मिला के एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट बना दिया। तो hill complexes of Rajasthan, sorry fort complexes of Rajasthan कहाँ कहाँ पड़ता है आप ये देखिए, ये आइए, रणथंभौर यहाँ है, अंबर यहाँ पे दो हो गए, गगरौन झालावाड़ में पड़ता है तीन हो गया, चित्तौड़गढ़ चार हो गया, कुंभलगढ़ पाँच हो गया, जैसलमेर छः हो गया, है ना। ये छः को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट दिया गया। जीआई टैग उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते, बस सुन लीजिए आर्ट एंड कल्चर में। ऐसे तो जीआई टैग थे ये सारे, कोटा का डोरिया, ब्लू पॉटरी ऑफ जयपुर काफ़ी फेमस है, ये याद रखिए। कठपुतली भी जीआई टैग है, बीकानेरी भुजिया भी जीआई टैग है, है ना। थेवा आर्ट वर्क जीआई टैग है। मकराना मार्बल, मकराना में मार्बल निकलता है, इनफैक्ट इतना सुंदर होता है मकराना, अरे मत पूछिए। जो मार्बल का डंप यार्ड है ना, उसमें आजकल लोग प्री वेडिंग शूटिंग कर रहे हैं, गणेश सर भी जा रहे हैं। मैं दिखाऊं क्या, ये देखिए ना, प्री वेडिंग शूटिंग कर रहे हैं, ये देखिए, लग रहा है कि इंडिया है। <laughs> मार्बल का डंप यार्ड है भाई। <laughs> खैर, बाकी मकराना कहाँ पे है ये देख लीजिए।
Makrana, Didwana Kuchaman district का पड़ेगा, ये नया डिस्ट्रिक्ट बना है डिडवाना कुचमन, यहाँ पे, यहीं पे मार्बल, इसी मार्बल से तो ताजमहल भी बना है। ओके, पोखरन पॉटरी और सोजात मेहंदी, ये वाला जो देख रहे हैं, मेहंदी लगाऊंगी सजना के नाम की। अरे ये क्या हो गया, one second one second one second, मेहंदी है रचने वाली। ओके ठीक, रिसेंटली ना जीआई टैग ढेर सारे मिले राजस्थान को, पांच और, ये देखिए ना, जोधपुर बंधेज वर्क, उदयपुर कोफ्तगारी मेटल क्राफ्ट, राजसमंद का नाथद्वारा पिछवाई क्राफ्ट, पिछवाई क्राफ्ट पेंटिंग का एक टाइप है, बीकानेर उस्तकला, बीकानेर हैंड एम्ब्रॉयडरी, ये सारे को देखिए अभी जीआई टैग मिला है। ठीक है, we are done with the art and culture and history. In next lecture we will be dealing with geography, environment, wild life and everything. Okay, उसको नेक्स्ट पार्ट में मैं लेके आऊँगा, क्योंकि ये लेक्चर हो गया लगभग एक घंटे का। So we will cut it and we are already done with 35 slides out of 53. Easy. Thank you, see you soon.